स्वामी जी कहते हैं मेहनत करो, शरीर से, मन से, विचारों से साफ रहो। जितना हो सके उतना मन को साफ रखो। आपके अंदर वह अग्नि जलेगी जो हर नकारात्मकता को, आलस को, प्रमाद को, आपकी हर कमजोरी को जलाकर राख कर देगी। स्वामी जी कहते हैं क्या किसी ने सोकर महानता पाई है? क्या किसी ने द्वीप पर अकेले बैठे बैठे महानता पाई है? नहीं। तुम इस संसार के कोलाहल और माया के चक्रव्यूह के बीचों बीच अड़िग खड़े रहो और यहीं से एक्शन लेते हुए सोर्स में पहुंचो, फिर तुम्हें कोई नहीं हिला पाएगा। यही सच्चा कर्मयोग है। महात्मा बुद्ध कहते हैं इस पूरी दुनिया में इतना अंधकार नहीं है जो एक छोटी सी मोमबत्ती के प्रकाश को भी बुझा सके। आपके सामने जो भी लक्ष्य है, चाहे आध्यात्मिक एवं भौतिक, किसी भी समस्या में इतना बल नहीं है कि वह आपकी आध्यात्मिक शक्ति को खत्म कर सके। हम सबके अंदर आत्मिक शक्ति ध्यान और फोकस के रूप में प्रकट होती है। चाहे इंसान अपंग क्यों ना हो, चाहे उसकी मेमोरी कमजोर हो गई हो, चाहे उसके विचारों को किसी ने बहका दिया हो, लेकिन वह फिर भी ध्यान कर सकता है। अपने फोकस की मदद से अपना मेंटल स्टेट दोबारा बदल सकता है। स्वामी जी कहते हैं इस दुनिया का इतिहास उन खास लोगों का इतिहास है जिन्होंने खुद पर विश्वास किया। ये आत्मविश्वास ही है जो अंदर सोती हुई अनंत असीम शक्ति को जागृत करता है। इस शक्ति को जागृत ना करने के कारण ही इंसान असफल होता है। हर शक्ति का सोर्स परमात्मा ही है जिसे विश्वास से जगाया जाता है। स्वामी जी कहते हैं आगे बढ़ने के लिए हर दिन अपने मन को उच्च विचारों से भरो, उच्च लक्ष्य से भरो। सुबह शाम दिन रात यही तुम्हारी आंखों के सामने छपे होने चाहिए। इन विचारों के द्वारा महान प्रयत्न और महान कर्म अपने आप स्वतः ही प्रकट होते हैं। स्वामी जी कहते हैं क्या कुछ महान आसानी से उपलब्ध होता है? यही सृष्टि का नियम है कि महान लक्ष्य को पूरा करने के लिए धैर्य, पुरुषार्थ और महान प्रयत्न को प्रकट होना ही पड़ता है। गलती का शोक मत करो, तुरंत दोबारा प्रारंभ करो। हजारों गलती ठोकरों के बाद ही चलते रहने से ही चरित्र बनता है। जब हम अपने डर की सीमाओं को लांघते हैं, जब हम बड़ा काम करने जाते हैं तो बहुत से लोगों को परेशानी होती है। छोटा दिमाग सोचता है हम नहीं कर पाए तो यह कैसे कर लेगा। कुछ लोग ताने मारते हैं, कुछ लोग निराश करने की कोशिश करते हैं, कुछ डराते भी है। इसीलिए स्वामी जी कहते हैं आप में से हर एक महान कार्य करने के लिए पैदा हुआ है। पिल्लों के भौंकने से मत डरना, आसमान में गरजने वाले वज्रपात से भी मत डरना, बस खड़े हो जाओ और काम करो। स्वामी जी कहते हैं कभी कुछ मांगो मत, बदले में कुछ मत चाहो, जो तुम्हारे पास है उसे दो। Ask nothing, want nothing in return. जो तुम देते हो वो तुम्हारे पास लौट कर आएगा।
लेकिन अभी इसकी परवाह मत करो। भगवान बुद्ध कहते हैं कि जलते हुए दीपक की रोशनी से हजारों दीपक रोशन किए जा सकते हैं, फिर भी उस दीपक की रोशनी कभी कम नहीं होती। इसी तरह सफलता बांटने से बढ़ती है, कभी कम नहीं होती। स्वामी जी कहते हैं, जब कर्म करो तो कभी मत सोचो कि मैं इतना करूंगा तो मुझे इतना मिलेगा। यह बहुत सीमित सोच है। जितना दे सकते हो इस पल उतना दो, कल को वापस आना ही होगा, परंतु उसके बारे में अभी मत सोचो, देना ही पाना है। जैसा करते हो, सोचते हो, वैसी मानसिक स्थिति बन जाती है। जैसी मानसिक स्थिति होती है वैसा ही जीवन प्राप्त होता है। इसीलिए जितना भी तुमसे बन सकता है उत्साहित होकर उतना काम करो। सफलता को तुम्हारे पीछे पीछे चलना ही होगा। हर दिन की हर दिन की तरह Gautam Buddha एक शांत जगह बैठे हुए थे और कुछ लोगों के सवालों का जवाब दे रहे थे। कई ज्ञानी लोगों से मिलने के बाद एक दार्शनिक Gautam Buddha के पास पहुंचा और बोला, मैं एक समस्या के साथ यहाँ आया हूँ। Gautam Buddha बोले, बताओ क्या समस्या है? दार्शनिक ने कहा, मैं जानना चाहता हूँ कि हमारा अस्तित्व क्या है, हम क्यों जी रहे हैं, हमारा उद्देश्य क्या है। मैंने कई ज्ञानी महात्माओं से पूछ लिया, कई किताबें भी पढ़ ली, लेकिन उत्तर नहीं मिला। उत्तर मिलता भी है तो कभी संतुष्टि नहीं मिलती। कृपया मेरे सवालों के जवाब देकर मेरे मन की उलझन समाप्त करो। Gautam Buddha ने कहा, क्या तुम सच में प्रश्नों का उत्तर चाहते हो? दार्शनिक ने कहा, हाँ। Gautam Buddha ने कहा, ठीक है, पर क्या तुम इसकी कीमत चुका सकते हो? दार्शनिक ने बोला, बिल्कुल, इसकी जो भी कीमत होगी मैं अवश्य चुकाऊंगा। Gautam Buddha ने कहा, तो ठीक है, तुम अब एक महीने तक मौन रहो, यहीं रहकर ध्यान करो। मन में कोई भी सवाल आए पर तुमको मौन रहना है। एक महीने के बाद तुम्हारे मन में जो भी शंका होगी मैं उसे दूर करूंगा। दार्शनिक थोड़ा सा परेशान हुआ। उसने शक करते हुए पूछा, आप एक महीने के बाद उत्तर देने से मना तो नहीं कर दोगे? Gautam Buddha ने कहा, तुम बिल्कुल निश्चिंत हो जाओ, मैं जवाब जरूर दूंगा, पर अगर तुमने कुछ पूछा ही नहीं तो फिर मैं उत्तर नहीं दे पाऊंगा। दार्शनिक ने हैरान होकर सोचा, आखिर एक महीने इंतजार करने के बाद मैं प्रश्न क्यों नहीं पूछूंगा। इसी बीच पास में बैठा व्यक्ति तथागत की बात सुनकर हंसने लगा। दार्शनिक ने तुरंत पूछा, आप हंस क्यों रहे हो? व्यक्ति बोला, मुझे वह दिन याद आ गया जब मैं तुम्हारी तरह प्रश्न पूछने आया था। तथागत ने मुझे भी पहले शांत बैठने को कहा। जब मैं शांत हुआ, सवालों के साथ साथ मैं भी उस शांति में घुल गया। इस कहानी से तीन लेसन सीखो। पहला, उत्तरहीन बनो। प्राचीन काल में ऋषियों ने कहा, बिकम आंसरलेस, क्योंकि हर प्रश्न उत्तर को जन्म देता है और हर उत्तर नए प्रश्न को जन्म देता है। सवाल जवाब की ऐसी जोड़ी है जिसका कोई अंत नहीं है। दूसरी बात, Gautam Buddha ने कहा है, नो माइंड, मन शोर है लेकिन मन का स्रोत मौन है, मन के स्रोत को जानो। तीसरी बात, existence is silence. Gautam Buddha कहते हैं कि अस्तित्व खुद मौन है, इसीलिए इसे शब्दों और मन से नहीं समझा जा सकता।
इसीलिए मौन को मौन से जानो। स्वामी जी कहते हैं, हमेशा याद रखो, यदि तुम्हारा वर्तमान तुम्हारे अतीत के कर्मों का फल है तो निश्चित रूप से तुम्हारा भविष्य तुम्हारे वर्तमान के कर्मों के द्वारा गढ़ा जा रहा है। तुम जो भी बनने जा रहे हो उसके लिए तुम पूरी तरह से जिम्मेदार हो। इसलिए कैसे कर्म करना है, कैसे काम करना है, यह तुम्हें अच्छी तरह आना चाहिए। स्वामी जी कहते हैं, नथिंग is impossible. कभी मत सोचो कि मैं कर सकता हूँ या नहीं। अगर कोई दुख है, अगर कोई पाप है तो वह खुद को कमजोर समझना है। अगर तुम खुद को कमजोर समझते हो तो तुम्हें अपने आसपास हर कोई कमजोर और परेशान ही दिखेगा। हमेशा याद रखो, तुम अनंत मन से उस अनंत ब्रह्मांड से जुड़े हुए हो जिसके लिए कुछ भी असंभव नहीं है। तुम्हारी आत्मा में असीम शक्ति है, तुम्हें बस उस शक्ति को जगाने की जरूरत है। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए।
अपने विजन, नॉलेज और माइंडसेट को इम्प्रूव करने के लिए सब्सक्राइब कीजिए V K M hub channel को। मिलते हैं अगले वीडियो में।